गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का <clears throat> GYAN SAGAR के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। आज की इस क्लास में हम लोग एसएससी के PREVIOUS YEAR के कुछ क्वेश्चंस आज डिस्कस करेंगे, जिसमें कि sentence improvement, spotting error, antonym, synonyms, ये सब चीज़ें इसमें होंगी। तो आइए हम लोग एक एक करके सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। <clears throat> जिसमें देखिए पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, many families are so poor to bear the cost of educating all their children. यहाँ पे सो पुअर को अंडरलाइन किया गया है, ठीक है। और इसके ऑप्शंस हैं such poor, too poor, too poor, no improvement required. इसका मतलब ये जो टॉपिक है ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें आपको इस, अ, इसके अंडरलाइन पार्ट के लिए अंडरलाइन पार्ट के लिए इन चार ऑप्शंस में कोई एक टिक करना है। देखिए तीन ऑप्शंस इसके करेक्शन के लिए हैं और अगर मान लीजिए ये लिखा हुआ सही है तो फिर आपको चौथा ऑप्शन नो इंप्रूवमेंट टिक करना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है सो पुअर टू। तो जब हम लोगों ने रेगुलर क्लासेस में पढ़ा था एडवर्ब, जिसमें हम लोगों ने एडवर्ब टू पढ़ा था, use of T double O two का, तो हमने आपको बताया था कि इस सो को इस टू के साथ लिंक नहीं करते हैं, इसे लिंक करने के लिए टी डबल ओ टू का यूज होना चाहिए, ठीक है। और इसका जो <clears throat> elimination होता है इस टू को, उसको सो से करते हैं, लेकिन यहाँ पे फिर बाद में इसको भी एलिमिनेट करते हैं और इसको एलिमिनेट करके, अ, क्या यूज करते हैं, that plus subject, वो भी सब्जेक्ट कौन सा, जो यहाँ पे सब्जेक्ट आता है उसका प्रोनाउन। फिर अगर मान लीजिए ये प्रेजेंट टेंस है तो can not या फिर कांट, और अगर ये पास्ट टेंस होता है, जैसे ये आर लिखा हुआ है तो ये प्रेजेंट टेंस है, तो यहाँ पे हम लोग कांट का यूज कर सकते थे अगर हम इसको रिप्लेस करें तो। लेकिन यहाँ पे ये चूंकि सेंटेंस इंप्रूवमेंट है तो जो ऑप्शंस होंगे उसी में आपको यहाँ पे चूज करना होगा। तो इसका इसके साथ कोरिलेशन नहीं होता है। यहाँ पे too poor to bear the cost of educating all their children, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। इससे जुड़े हुए दो टॉपिक और भी होते हैं। सबसे पहले यहाँ पे टी डबल ओ टू का प्रयोग इस, इस तरह से करते हैं। फिर अगर मान लीजिए सिंगल टू आ जाए तो इसे हम लोग <clears throat> replace कर देते हैं एक्सट्रीमली से, या फिर ओवर से, या फिर बियॉन्ड the proper limit से, ठीक है। और तीसरा जो पॉइंट होता है <clears throat> to plus for plus object plus to. यहां पे जब फॉर के साथ ऑब्जेक्ट आता है तो जो टाइप वन में हम सब्जेक्ट का प्रोनाउन यहां से पिक कर रहे थे, जब टाइप थ्री होगा तो सब्जेक्ट जो पिक करेंगे या सब्जेक्ट का प्रोनाउन पिक करेंगे इस ऑब्जेक्ट के प्रोनाउन को पिक करेंगे, ठीक है। इसका एक एग्जांपल हम आपको बताते हैं, आइए देखते हैं। जैसे मान लीजिए लिखा हुआ है <clears throat> the tree is too high for me to climb it, ठीक है। तो <coughs> इस टू को यहां से रिप्लेस करेंगे सो से एज यूजुअल, और अब तक बार यहां पे ट्री का सब्जेक्ट पिक नहीं करेंगे, अब तक बार यहां पे जो फॉर के बाद जो ऑब्जेक्ट आता है उसे पिक करेंगे। तो यहां पे सेंटेंस क्या बन जाएगा, the tree is so high, फिर दैट का यूज करेंगे, दैट, और फॉर के बाद जो ऑब्जेक्ट आता है उसका आई, और अगर ये प्रेजेंट होता है तो कांट का यूज अभी हमने आपको बताया था, I can't climb it, ठीक है। ये आपका इस तरीके का टाइप थ्री में बन जाता है। उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, आइए देखते हैं, पढ़ें। लिखा हुआ है select the option that will improve the underlined part of the given sentence. उस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है जो इंप्रूवमेंट शो करता है अंडरलाइंड पार्ट के लिए। In case no improvement is needed, अगर किसी भी इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है, सेलेक्ट नो इंप्रूवमेंट रिक्वायर्ड, तो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। तो क्वेश्चन पे आते हैं, जरा देखते हैं क्या लिखा हुआ है। Banning food and beverages, food भोजन और बेवरेजेस का मतलब होता है पेय पदार्थ, is not desirable nor feasible in a civilised society. किसी एक सभ्य समाज में भोजन हो या पेय पदार्थ हो, ना तो भोजन <clears throat> और ना ही, अ, उसको, अ, बेवरेजेस को बैन करना डिजायरेबल होता है और ना ही फिजिबल होता है। फिजिबल का <coughs> मतलब होता है व्यवहारिक, ठीक है। तो अब यहां पे इन्होंने नॉर, अ, नॉट को अंडरलाइन किया हुआ है। अब आप लोगों ने जनरल क्लासेस में पढ़ा होगा कि नॉर का कोरिलेटिव पार्ट not नहीं होता है, ठीक है। यहां पे नाइदर होता है कोरिलेटिव पार्ट नॉर का, ठीक है। इसी तरीके से आइदर अगर लिखा हुआ है तो आइदर का कोरिलेटिव पार्ट और होता है, जबकि अगर not only but also आ जाए तो <clears throat> not only का कोरिलेटिव पार्ट बट ऑल्सो हो जाता है। तो अब नॉट के लिए आप जो है पहला ऑप्शन है नाइदर, दूसरा नो इंप्रूवमेंट। नो इंप्रूवमेंट नहीं होगा क्योंकि हमने आपको पहले ही बताया नॉर का जो कोरिलेटिव पार्ट होता है वो नॉट होता नहीं है, इसका मतलब लिखा हुआ गलत है तो ये एलिमिनेट हो जाएगा। नन, नॉर, नॉर और नॉर होगा नहीं क्योंकि नाइदर और नॉर आपस में कोरिलेटिव पार्ट शो करते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन केवल और केवल ए हो जाएगा। और उम्मीद है ये आपको टॉपिक समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए क्या कह रहा है। The following sentence has been split into four segments. Identify the segment that contains a grammatical error. The following sentence, ये जो नीचे दिया हुआ सेंटेंस है <clears throat> ये चार सेगमेंट में स्प्लिट है, टूटा है। आइडेंटिफाई, उस सेगमेंट को आइडेंटिफाई करना है that contains a grammatical error, जिसमें ग्रामेटिकल एरर है। <clears throat> सेंटेंस पढ़ते हैं। Scientist believe that many animals have a unique languages of their own. कितना इजी सेंटेंस पूछा है। सबसे देखिए जनरल कंडीशन में क्या करते हैं हम लोग, जैसे जब हम लोग एग्जाम देने जाते हैं तो वहां पे सारे टॉपिक हमारे जो है दिमाग में खिचड़ी बन जाती है, सब मिल जाते हैं, तो समझ में नहीं आता ये नाउन की एरर है, ये प्रोनाउन की एरर है, एडजेक्टिव की है। तो <clears throat> सबसे पहले आपको करना यह है कि आप किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब और वर्ब के अकॉर्डिंग उसका पॉजेसिव केस, अगर ये तीनों मैच कर रहे हैं तो इसके अलावा कोई एरर बाद में हो सकती है। जनरली आपको सबसे पहले यही चेक करना चाहिए, ठीक है। साइंटिस्ट, यहां पे सब्जेक्ट है साइंटिस्ट जो कि एक प्लूरल सब्जेक्ट है। फिर इसके बाद आती है वर्ब बिलीव, we one है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है उसे प्लूरल सब्जेक्ट के साथ यूज किया जाता है, जबकि अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में S E I S add कर दिया जाए तो वो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ ऐड होने वाली, वो यूज होने वाली वर्ब हो जाती है। <coughs> Scientist believe that many animals, many के बारे में, मैनी एक ऐसा एडजेक्टिव है जो संख्या को बताता है, नंबर को डिनोट करता है और वो एक से अधिक संख्या को डिनोट करता है। इसका मतलब ये हुआ अगर आपको मैनी कहीं मिलेगा तो इसके जस्ट बाद आने वाली जो नाउन होगी वो प्लूरल काउंटेबल नाउन होगी। यहां पे देखिए लिखा हुआ है एनिमल्स, प्लूरल काउंटेबल नाउन है, सही है। हैव मतलब कि यहां पे भी कोई एरर नहीं है, प्लूरल सब्जेक्ट प्लूरल वर्ब बिल्कुल सही है। मैनी एनिमल्स, मैनी के साथ एनिमल्स है, यहां पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्लूरल और ये प्लूरल वर्ब, ठीक है। फिर आता है अ यूनिक लैंग्वेजेस। देखिए जनरल कंडीशन एक बात याद रखिएगा कि ए और एन अगर कहीं पे भी मिल जाए, ये आर्टिकल होते हैं इंडेफिनिट आर्टिकल, और ए और एन के साथ आने वाली जो नाउन होती है वो <clears throat> सिंगुलर काउंटेबल नाउन होती है। एससीएन का मतलब होता है बच्चों सिंगुलर काउंटेबल नाउन, ठीक है। जबकि यहाँ पे इन्होंने यूज किया हुआ है लैंग्वेजेस, बस इसी पार्ट में गलती है, ठीक है, मिल गया हमें हमारी एरर। तो क्या होगा, अ यूनिक लैंग्वेजेस का जो पार्ट होगा, जैसे ये वाला पार्ट ऑप्शन सी, ये आपका आंसर हो जाएगा। स्पॉटिंग एरर में केवल आपको पार्ट बताना होता है किस पार्ट में गलती है। तो ये कंप्लीट हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। <clears throat> Select the most appropriate antonym. Most appropriate का मतलब जो सबसे उचित, अ, विलोम शब्द है ऑफ the underlined word, रेखांकित शब्द का। The more enlightened, enlightened का मतलब होता है प्रबुद्ध, जानकार, है ना। The more enlightened employers offer better terms. <clears throat> यहाँ पे एंटोनिम आपको बताना है एनलाइटेंड का, तो प्रबुद्ध होता है। पहला ऑप्शन है एजुकेटेड, शिक्षित, मिलता जुलता सिनोनिम है। रीजनेबल, तार्किक, ये भी रीजनेबल भी एक मिलता जुलता सिनोनिम हो सकता है मे बी। कंफाउंडेड का मतलब होता है घृणित, तुच्छ, और सिविलाइज्ड, सभ्य। अब आपको खुद समझ में आ रहा हो कि इसमें हमें कौन सा ऑप्शन एंटोनिम के फॉर्म में चूज करना चाहिए। देखो ये सारे first, second and last one ये सिनोनिम में जा सकते हैं, ना कि एंटोनिम में। तो जो ऑप्शन आंसर के लिए होगा वो होगा कंफाउंडेड। ये भी पॉसिबल है, एग्जैक्ट वर्ड नहीं है ये, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, <clears throat> select the option that can be used as a one word substitute for the group of words. वाक्यांशों के लिए एक शब्द का प्रयोग करना है। इंटरमीडिएट में भी आपने पढ़ा था इसे। <clears throat> लिखा क्या हुआ है, a book that contains information on various subject, विभिन्न विषयों पर जानकारी रखने वाली पुस्तक को कहा जाता है क्या, एनसाइक्लोपीडिया। इसका हिंदी अर्थ होता है विश्वकोश, जिसमें विभिन्न विषयों पर जानकारी होती है। अगर आपने देखा होगा इस बुक को, काफी महँगी भी आती है। डिक्शनरी, शब्दकोश, इसमें आपको बहुत सारे शब्दों के मीनिंग मिल जाएँगे, अर्थ मिल जाएँगे। मैन्युस्क्रिप्ट, हस्तलिपि, हाथ से लिखी हुई लिपि कोई होती है तो उसे मैन्युस्क्रिप्ट कहते हैं, ठीक है। अगला है थेसारस। थेसारस का मतलब होता है <clears throat> शब्दकोश या शब्द भंडार। ये भी जो है डिक्शनरी का सिनोनिम बनता है। तो अब यहाँ पे अर्थ के आधार पे तो केवल और केवल ए ऑप्शन ही समझ में आ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। डिक्शनरी में शब्द होते हैं, ना कि विभिन्न विषय होते हैं, शब्दों का भंडार होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये select the most appropriate option to fill in the blank. <clears throat> इस ब्लैंक के लिए जो सबसे उचित शब्द है वो करना है। ही क्लेम्स टू बी, वह दावा करता है, टू बी होने का <coughs> <coughs> The kid, ये है नाउन और द, ध्यान रखिएगा, in the school, smarting, smartness, smarter, smartest, ये है सुपरलेटिव डिग्री का एडजेक्टिव, सुपरलेटिव डिग्री का एडजेक्टिव। ये है कॉम्परेटिव डिग्री का एडजेक्टिव और ये है नाउन। ये है मेन वर्ब भी हो सकती है, प्रेजेंट पार्टिसिपल का एडजेक्टिव भी हो सकता है, जीरंड भी हो सकता है। <clears throat> लेकिन हमें यहाँ पे जरूरत है एडजेक्टिव की, क्योंकि नाउन के ठीक पहले एडजेक्टिव आता है, या फिर अगर नाउन नहीं आ रहा है तो आर्टिकल आ सकता है, वो एडजेक्टिव नहीं आ रहा है तो आर्टिकल आ सकता है, एडजेक्टिव आर्टिकल एक साथ भी आ सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे चूँकि the article लगा हुआ है तो the article ज्यादातर केसेस में सुपरलेटिव डिग्री के एडजेक्टिव को फॉलो करता है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा स्मार्टेस्ट, ठीक है। और वैसे भी ये कॉम्परेटिव डिग्री का एडजेक्टिव है, कॉम्परेटिव डिग्री ज्यादातर केसेस में देन को एक्सेप्ट करती है, जबकि यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ, तो इसलिए ऑप्शन हो जाएगा डी आपका आंसर। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई क्या कह रहा है, select the incorrectly spelt word. अब यहाँ पे आपको चार शब्द दिए हैं इन्होंने, और इनमें आपको ये बताना है कौन सा शब्द गलत है, ठीक है। Perceive, P E R C E I V E, perceive का मतलब होता है ग्रहण करना, समझना, ठीक है, स्पेलिंग बिल्कुल सही लिखी हुई है। पिजन, पिजन का मतलब होता है कबूतर, P I G E O N, ये भी सही लिखा हुआ है। परटर्व, पैसिव, पैसिव की स्पेलिंग भी सही लिखी हुई है, निष्क्रिय, लेकिन परटर्व की स्पेलिंग व्याकुल कर देना होता है, इसकी स्पेलिंग गलत है। क्यों? क्योंकि परटर्व में होता है P E R T U R B, perturb, ठीक है। कई बार क्या होता है, शब्द अगर पढ़े हुए आ गए तब तो अच्छी बात है, और अगर नया शब्द आ जाता है तो, तो स्पेलिंग उसको मैच करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। ये आपकी प्रैक्टिस है, ये प्रॉब्लम जो है प्रैक्टिस से सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा आपको प्रैक्टिस करनी है। इसका आंसर बच्चों क्या हो जाएगा? Option C. Next question की तरफ चलते हैं। <clears throat> Next question क्या कह रहा है, select the most appropriate meaning of the given idiom. <clears throat> Idioms and phrases भी आती हैं। अब एक ईडियम लिखी हुई है, वंस कप ऑफ टी, किसी के कप की चाय। तो अब इसका ये अर्थ तो यहाँ मिलेगा नहीं, क्योंकि ईडियम का कोई भी लिटरल मीनिंग नहीं होता है, ठीक है। और जो लिटरल मीनिंग निकालेंगे उसके रियल मीनिंग से कभी मैच नहीं करेगा, ठीक है। तो उसका एक जो फिक्स मीनिंग होता है वो आपको यहाँ पे देखना है। One's cup of tea, one's hard earned money, किसी की मेहनत की कमाई नहीं होता है।
वंस चूजन और प्रेफर्ड थिंग्स, किसी की पसंद की वस्तु। वंस जनरल प्रिंसिपल, किसी का सामान्य सिद्धांत। वंस परसेप्शन अबाउट समवन, किसी की अनु, वो, अ, अनुभूति या किसी की, अ, विषय में जो हमारी एक समझ होती है, ठीक है ना। इसका आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, वंस चूजन और प्रेफर्ड थिंग्स। ज्यादातर चीजें ये सब प्रैक्टिस बेस होती हैं, ठीक है। ये अगर पढ़ी हुई आ गई तो बहुत अच्छी बात, और अगर नहीं पढ़ी हुई आई तो हो सकता है आपको आ भी सकती है, नहीं भी आ सकती। इसलिए इसका ऑप्शन भी है, सबसे बेस्ट ऑप्शन है, ज्यादा से ज्यादा आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। <clears throat> Select the option that correct misspelled words in the given sentence. देखिए एसएससी ने इस बार, अ, वो स्पेलिंग टेस्ट पूछने का नया तरीका निकाला है। एक सेंटेंस लिख दिया, इनमें <coughs> आपको इस सेंटेंस में स्पेलिंग चार ऑप्शंस के माध्यम से चूज करनी है। यहाँ पे surely he now has earn the respect master. देखिए ये जो मास्टर की स्पेलिंग है ना, ये गलत नजर आ रही है। अब हमको ये देखना है इन चारों ऑप्शन में किस ऑप्शन में सभी शब्दों की स्पेलिंग बिल्कुल सही होगी, ठीक है। आइए देखते हैं। पहले ऑप्शन में श्योरली लग तो सही रही है, he now has earn the respect master, ये ऑप्शन नहीं नजर आ रहा है सही। मास्टर में टी ई आर होता है ना कि double E R. Second option में जैसे ही आप आएँगे तो यहाँ पे डबल आर हो गया है, तो मतलब ना तो ये होगा ना तो ये होगा। मास्टर में M U S T E R हो गया, मास्टर, ये भी गलत हो गया। तो अब बताने की जरूरत नहीं कौन सा ऑप्शन इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। स्पेलिंग टेस्ट काफी कई बार आसान भी होते हैं और अगर कई बार नया शब्द आ जाता है तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाते हैं। ये सब चीजें आपके जो है <clears throat> रीडिंग स्किल पे डिपेंड करती हैं। जितना ज्यादा से ज्यादा आपकी रीडिंग स्किल अच्छी होगी, उतना नए नए शब्दों से आप वाकिफ होंगे, उनकी स्पेलिंग को आप अच्छे से गेस कर पाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, part of the given sentence have given as options, one of them may <coughs> contain an error. Select the part that contains the error from the given options. If you don't find any error, mark no error. मतलब कि एक सेंटेंस चार सेगमेंट में बटा हुआ है, उसके किसी एक पार्ट में गलती है, वो आपको फाइंड आउट करनी है। गलती नहीं, वो पार्ट केवल बताना है कि कौन सा पार्ट गलत है। और अगर आपको कोई भी गलती नहीं मिलती, मतलब एक्चुअल में नहीं होनी चाहिए, तो आप ऑप्शन टिक करोगे जो कि है नो एरर का ऑप्शन, ऑप्शन बी जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है। आइए सेंटेंस देखते हैं। In many places restoring mangrove forest can be an extreme effective strategy. अभी हमने थोड़ी देर पहले आपको मैनी के विषय में बताया था। मैनी के साथ आने वाली नाउन प्लूरल होती है, आई हुई है। रीस्टोरिंग मैंग्रोव फॉरेस्ट, जो मैंग्रोव वन है उनको फिर से रीस्टोर करना, उनको फिर से स्टोर करना, उसको कह-, कहते हैं restore, can be an extreme effective strategy, का भी, अ, काफी प्रभावित रणनीति हो सकती है। ठीक है, अब देखिए यहां पे जो एरर नजर आ रही है इसमें कोई गलती नहीं है। इन मैनी प्लेसेस बिल्कुल ठीक है, रीस्टोरिंग मैंग्रोव फॉरेस्ट ये भी ठीक है, कैन के साथ we one आता है ये भी ठीक है, एन के साथ नाउन एक बार चेक कर लेते हैं सिंगुलर है या नहीं, स्ट्रेटेजी ये भी भैया ठीक है। अब बात आती है एक्सट्रीम और, अ, इफेक्टिव, ये दिक्कत है। देखिए जनरल बात आपको हम बताते हैं, जनरल बात यहां पे एक आती है ये कि अगर मान लीजिए नाउन आती है तो नाउन के पहले एडजेक्टिव आना चाहिए। अगर मान लीजिए एडजेक्टिव ना आ रहा हो तो नाउन के पहले आर्टिकल आ सकता है। लेकिन अगर मान लीजिए आर्टिकल और एडजेक्टिव दोनों आ जाएं तो सबसे पहले आप आर्टिकल लगाओगे, फिर एडजेक्टिव लगाओगे, फिर नाउन का यूज करोगे। अब मान लीजिए एडजेक्टिव को मॉडिफाई करने के लिए किसी शब्द का प्रयोग किया जाता है तो वो कहलाता है बच्चों एडवर्ब। ठीक है, और अगर आर्टिकल आ रहा है तो वो एडवर्ब के पहले आ जाएगा। तो अब इस वाले पॉइंट से ये जो एरर है वो लिंक है। यहां पे स्ट्रेटजी नाउन है, इफेक्टिव एडजेक्टिव है। अब इफेक्टिव अगर एडजेक्टिव है तो एडजेक्टिव के लिए एडवर्ब आना चाहिए, लेकिन आ गया है एडजेक्टिव फिर से, तो यहां पे होना चाहिए एक्सट्रीम की जगह पे एक्सट्रीमली। ये थोड़ी सी अच्छी एरर इन्होंने पूछी है, एक्सट्रीमली इफेक्टिव स्ट्रेटेजी, इस पार्ट में गलत, अ, गलती होगी, एरर होगी। तो इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? Select the most appropriate option to fill in the blank. There are good points to each side and we need more. अच्छा, there are good points to be each side, हर एक पक्ष के अच्छे बिंदु होते हैं, एंड we need, और हमें आवश्यकता होती है मोर डैश पीपल, अनबायस्ड, निष्पक्ष लोगों के, अंडरमाइंड, अंडरमाइंड का मतलब होता है <clears throat> कमजोर करने वाले, ठीक है, कमजोर करने वाले लोगों की, और अनएडॉर्न्ड, अनएडॉर्न्ड का मतलब होता है अअलंकृत या फिर बिना सजा हुआ, और चौथा है यूबिक्विटस, सर्वव्यापी, सर्वव्यापी लोगों की आवश्यकता है, बिना सजे हुए लोगों की आवश्यकता, ये तो बिल्कुल इरेलीवेंट है, मीनिंग से कोई मतलब ही नहीं इसका। और पीपल, अनबायस्ड पीपल को यहाँ पे जो है, अ, प्रेफर किया जाए, क्योंकि अगर किसी भी बात के दोनों पहलू होते हैं तो जो व्यक्ति अनबायस्ड होता है, निष्पक्ष होता है, वही दोनों बिंदुओं को देखेगा। अगर किसी व्यक्ति का झुकाव एक तरफ होगा तो केवल एक ही पक्ष देखता रहेगा, उसका जो सकारात्मक पॉइंट है या तो वो मिस कर देगा या फिर जो नकारात्मक पॉइंट है उन्हें मिस कर देगा। तो यहाँ पे मीनिंग के अकॉर्डिंग जो, अ, वर्ड टिक करेंगे, ऑप्शन चूज करेंगे, वो होगा unbiased people that are willing to look at them from all angles, जो कि सभी बिंदुओं, सभी एंगल से देखना चाहिए। ठीक है, इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। ये नहीं होगा, ये नहीं होगा और ये नहीं होगा। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? Select the most appropriate option to fill in the blank. फिर से यहां पे एक ब्लैंक का क्वेश्चन आ गया है, इसके पहले भी एक आया था। लिखा हुआ है about third, uh, sorry, three years ago. Three years ago that means past. <clears throat> An old man, old man के बाद फिर से नेम आ गया, नेम मतलब नाउन, और नाउन के पहले जनरल कंडीशन में एडजेक्टिव का यूज करते हैं। तो देखिए भाई यहां पे एडजेक्टिव कौन सा है, हुम, ये या तो इंट्रोगेटिव प्रोनाउन होता है या तो रिलेटिव प्रोनाउन होता है, जो कि ऑब्जेक्टिव केस में यूज किया जाता है। और who interrogative और रिलेटिव प्रोनाउन होता है जो कि सब्जेक्टिव केस में यूज होता है। ये नाउन के बाद नहीं आता है, ये नाउन के बाद नहीं आता। विच और हुज ये दोनों नाउन के बाद आते हैं, लेकिन विच का यूज जनरल केसेस में, जनरल कंडीशन में नाउन के बाद करते हैं, लेकिन नॉन लिविंग होनी चाहिए। जबकि यहां पे एन ओल्ड मैन की बात की जा रही है तो यहां पे केवल और केवल ऑप्शन टिक करेंगे हुज। ठीक है, उम्मीद है आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। ये क्वेश्चन इन्होंने पूछा है रिलेटिव प्रोनाउन से। हुज का यूज जनरल कंडीशन में लिविंग बीइंग के लिए करते हैं और इसके ठीक बाद नाउन का यूज करना कंपलसरी होता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लिखा हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें भी ये स्पॉटिंग एरर का ही क्वेश्चन है। मरीन वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट्स का मतलब होता है कशेरुकी, मरीन का मतलब समुद्री कशेरुकी जीव, आर वैल्यूएबल, बहुत ही मूल्यवान है, फॉर मेनी रीजंस। मेनी, अभी हमने आपको बताया था मेनी के जस्ट बाद प्लूरल नाउन आनी चाहिए जो कि आई हुई है। मरीन वर्टिब्रेट्स प्लूरल नाउन है, प्लूरल वर्ब है और एडजेक्टिव है, आ सकता है फॉर मेनी, तो इसका मतलब इसमें किसी भी पार्ट में एरर नहीं है। और जब किसी पार्ट में एरर नहीं होती है बच्चों तो हम लोग ऑप्शन टिक करते हैं नो एरर का। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। <clears throat> 14 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, select the most appropriate meaning of the underlined idiom <coughs> in the given sentence. फिर से एक ईडियम आ गई है और उसका आपको हिंदी अर्थ बताना है। द एल्डेस्ट सिस्टर, सबसे बड़ी बहन ने रिसीव किया the lion share of father's property, पिताजी की संपत्ति का लॉयन शेयर। लॉयन शेयर एक ईडियम यूज की जाती है सबसे बड़े हिस्से के लिए। तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा द स्मॉलेस्ट पार्ट, सबसे छोटा हिस्सा नहीं होगा, द लार्जेस्ट पोर्शन, ये इसका आंसर हो जाएगा। एंटायर अमाउंट नहीं होगा, नो पोर्शन एट ऑल ये भी नहीं होगा, तो केवल और केवल लार्जेस्ट पोर्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, select the most appropriate antonym of the given word. Antonym, फिर से एक शब्द आ गया जिसका आपको एंटोनिम बताना है और वो शब्द लिखा हुआ है सैलिएंट, विशेष। इसका ऑप्शन है, पहला ऑप्शन चीफ मुख्य, एमिनेंट प्रसिद्ध, रिमार्केबल उल्लेखनीय, इनसिग्निफिकेंट तुच्छ। अगर आपको मीनिंग पता होंगे तो आप जल्दी से जल्दी ऑप्शन उसको एलिमिनेट करके आंसर बता सकते हो। तो ये है विशेष और इनसिग्निफिकेंट का मतलब होता है तुच्छ, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, select the most appropriate option to fill in the blank. Thank you so dash for helping me with this project. अब ये लोग हम लोग दिन में खुद ही 10 बार बोलते हैं थैंक यू सो मच, इसमें आपको बताने की जरूरत ही नहीं। सो मैनी नहीं होगा, थैंक यू सो मच बोला जाता है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 क्या कह रहा है, select the option that will improve the underlined part of the given sentence <coughs> in case no improvement is needed, select no improvement required. बिल्कुल सही बात है, सेंटेंस में जो पार्ट अंडरलाइन किया गया, अब यहाँ पे अंडरलाइन पार्ट ही गायब है, बहुत बढ़िया। आइए देखते हैं हम लोग सेंटेंस को देखेंगे भाई। द एटीन सेंचुरी सा ही middle classes becoming most prosperous. अब यहाँ पे जिस हिसाब से ऑप्शन दिए हिसाब से इसको टिक किया गया होगा, अंडरलाइन किया गया होगा, उसी के लिए बताना है, इसमें अंडरलाइन हो नहीं पाया है। ठीक है, तो देखिए बिकमिंग के लिए यहाँ पे आपको ऑप्शन टिक करना है, become more prosperous, become most prosperous, तो और नो इंप्रूवमेंट। देखिए बिकमिंग नहीं होगा यहाँ पे, क्यों नहीं होगा बिकमिंग, क्योंकि जो आईएनजी फॉर्म आती है वो किसी ना किसी हेल्पिंग वर्ब के साथ आती है, तो इस वजह से नो इंप्रूवमेंट तो बिल्कुल नहीं होगा। ठीक है, और बिकम हो सकता है, लेकिन बिकम के साथ लिखा हुआ है यहाँ पे मोर, बिकम के साथ यहाँ पे मोर लिखा हुआ है, जबकि होना चाहिए मोस्ट, तो यहाँ पे ऑप्शन जो डी है वो इसका आंसर, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, select the correctly spelled word. अब आपको इन चारों में, चार ऑप्शंस में जो सही, अ, स्पेलिंग है वो आपको बतानी है। Prominent, P R O M I N E N T, यही सही लग रहा है। प्रोमिनेंट, ये तो बिल्कुल गलत है। प्रोमिनेंट, ये भी गलत है। प्रोमिनेंट, ये भी गलत है। केवल ए ऑप्शन इसका आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है, ये भी आपका जो है स्पेलिंग टेस्ट से है। Select the option that correct the misspelled words in the given sentence. यहाँ पे everyone was talking and laughing, देखिए लाफिंग की ही स्पेलिंग इन्होंने गलत लिख दी हुई है, लेकिन फिर भी इन चारों ऑप्शन में हम लोग एक एक की स्पेलिंग चेक करते हैं। एवरी वन, एवरी की स्पेलिंग भी गलत लिखी हुई है, E V E R Y यहाँ सही है। वॉज टॉकिंग एंड लीफिंग, यहाँ पे लीफिंग को, अ, गलत कर दिया गया, लाफिंग होना चाहिए, इसका मतलब ये ऑप्शन नहीं होगा। एवरीवन यहाँ सही लिखा है, was the talking and laughing, L ये गलत है, L A U G H होता है, यहाँ पे एच जी लिख दिया हुआ है, ये गलत हो गया। Everyone was talking and laughing, L A U G H, ये कुछ सही लग रहा है, लेकिन फिर भी ऑप्शन सारे पढ़ लेंगे। जल्दबाजी करके आपको ये नहीं करना है कि आपने पहला ऑप्शन मिला और टिक कर दिया, नहीं, ऑप्शन चारे, चारों पढ़ेंगे उसके बाद आंसर टिक करेंगे। एवरीवन वॉज, यहाँ पे देखिए एवरी की स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, ठीक है, तो इसका मतलब फर्स्ट एलिमिनेट हो गया, सेकंड एलिमिनेट हो गया, लास्ट एलिमिनेट हो गया, बचा ऑप्शन आपका आंसर सी। उम्मीद करते हैं ये आपको आ गया होगा समझ में। लास्ट क्वेश्चन आता है 20, लिखा हुआ है select the most appropriate synonym of the given word. Antonym पहले ही आ चुके थे, ईडियम आ चुका था, वन वर्ड आ चुके थे, इंप्रूवमेंट आ चुका था, ब्लैंक आ चुका था, स्पॉटिंग एरर, लगभग लगभग कुल मिला के लगभग पूरा पेपर आ गया है, बस खाली क्लोज टेस्ट बचा हुआ है इसमें, है ना। वो भी किसी क्लास में जल्दी ही हम लोग जो है क्लोज टेस्ट भी कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे आपको हम्बल वर्ड का सिनोनिम बताना है, अप्रोप्रिएट सिनोनिम बताना है। पहला वर्ड है मॉडेस्ट का मतलब विनम्र होता है, बोल्ड का मतलब निर्भीक होता है, साहसी। एजर्टिव का मतलब होता है जिद्दी, हटी, जो बार बार एजर्ट करता हो किसी चीज के लिए। इनएक्टिव का मतलब निष्क्रिय। तो विनम्र से साफ साफ पता चल रहा है कि ऑप्शन ए ही होगा। देखिए बच्चों, ये जो वोकेबुलरी का सेक्शन होता है ना, एंटोनिम सिनोनिम, ये ज्यादातर चीजें प्रैक्टिस पर बेस्ड होती हैं। अगर आप इनको प्रतिदिन के हिसाब से 5, 10, 20 प्रतिदिन के हिसाब से आप लगातार याद करते रहोगे तो 2-4 महीने में आपका एक अच्छा वोकैब का कलेक्शन तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास में बच्चों हम लोग इतना ही रखेंगे। उम्मीद करते हैं ये क्लास आपको <clears throat> समझ में आई होगी, और अगर आपको <clears throat> अच्छी लगी हो तो आप इसे शेयर जरूर करिएगा, क्लास को लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। आज की क्लास में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का।